Exercise 11A के क्वेश्चन नंबर 2 तक कंप्लीट हो चुके हैं। आज की क्लास में क्वेश्चन नंबर 3 से स्टार्ट करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 3 है, in the adjoining figure name, first part है 4 line segments, 4 rays and 2 non intersecting line segments. तो ये इसमें देखना है, ये फिगर बनी हुई है, इसमें कितने हैं, 4 Line Segments आपको देखने हैं। 4 Line Segments माने जिसकी डिस्टेंस एक डेफिनेट होती है। देखिए तो यहां पर Line Segment में देखें तो Line Segment में P और R ये दोनों फिक्स पॉइंट हैं, एंड पॉइंट है ये दोनों, P and R, तो ये पी आर हो जाएगा। और देखें P से जाने वाला तो P से ये पी क्यू भी है, क्योंकि P एक फिक्स पॉइंट है और Q भी फिक्स पॉइंट है, तो पी क्यू हो गया। और यहां पर देखें तो ये R से इधर जाने वाला है एस आर एस हो जाएगा और एक क्यू एस हो जाएगा। तो ये 4 Line Segments हो गए। इसमें 4 Line Segments पूछे गए हैं तो कौन कौन सा हो जाएगा, एक पी आर हो गया, पी क्यू हो गया, आर एस हो गया एंड क्यू एस हो गया। 4 Line Segments. तो 4 Line Segments के नेम लिख देंगे इसमें, तो ये हो जाएंगे P Q, P R. Line segment के ऊपर लाइन भी ड्रा कर लेंगे, देखिए इस तरह से लाइन भी लगा देंगे, खींच लेंगे इसमें, तो पी क्यू ये Line Segment हो गया, पी आर हो गया, पी क्यू हो गया, पी आर हो गया, और कौन सा हो जाएगा R S and Q S, R S and Q S, ये 4 Line Segments हो गए। अब देखिए फोर रेज, फोर रेज देखना है इसमें, तो 4 रेज के लिए रेज जिसमें 1 पॉइंट एंडलेसली एक्सटेंड किया जा सकता है, एंडलेसली होता है। तो यहां पर देखिए पी ए, ए साइड में एरो बना हुआ है, इसका मतलब इसको इधर एक्सटेंड किया जा सकता है, कितनी भी दूर तक इसको बढ़ाया जा सकता है। तो एक पी ए हो गया, एक कौन सा हो गया क्यू सी, क्यू सी भी हो जाएगा क्योंकि इधर की ओर एरो लगा है, इधर आर बी हो गया और एस डी हो गया। तो 4 rays are here, one is P A, इसके ऊपर एरो लगा देंगे, एरो लगा दिया, ऐसे हो गया आपका क्यू सी, क्यू सी एरो लग गया, सी की ओर एरो है। फिर इसके बाद में है R B, R B, B की ओर एरो है, लगा दिया गया। इसके बाद है एस डी, डी की ओर एरो है, ये लगा दिया गया, तो ये रेज हो गई P A, Q C, R B and S D. अब देखिए two non intersecting line segments, तो फोर ए लाइन जो सेगमेंट्स आपने राइट किए हैं, एक P R, P Q, R S and Q S, ये फोर Line Segments हैं। इनमें देखिए नॉन इंटरसेक्टिंग कौन से हैं, जो एक दूसरे को कट नहीं कर रहे Line Segments. तो अगर हम ये देखें कि Line Segments में ये जैसे Line Segment है और ये Line Segment है, ये दोनों कट नहीं कर रहे। ऐसे देखें तो ये भी ऐसे कट करते हुए नहीं दिखाई दे रहे, लेकिन अगर इनको हम और भी आगे बढ़ा दें, इसको और भी आगे बढ़ा दें, तो ये क्या होगा, आगे जाकर के ज्वाइन हो जाएगा एक दूसरे से। अगर इसको हम और आगे एक्सटेंड करते हैं, जैसे सपोज करिए ऐसे जा रहा है और ये इसी साइड में इसी की सीध में आगे जा रहा है, तो ये कहीं ना कहीं ज्वाइन हो जाएगा, ज्वाइन हो जाएगा ना कहीं पर। तो इसका मतलब ये इंटरसेक्टिंग लाइंस हो जाएंगी, इंटरसेक्टिंग हो जाएंगी। तो हम यहाँ पर पी क्यू और आर एस को नॉन इंटरसेक्टिंग Line Segments में नहीं राइट कर सकते हैं। किसको राइट करेंगे, इनको आगे पीछे कितना भी बढ़ा दें, क्योंकि ये एक तरह से पैरेलल लाइंस हैं, इनके बीच की डिस्टेंस इक्वल है, हर जगह जहां पर लेंगे इक्वल डिस्टेंस होगी। इसका मतलब P R and Q S two line segments हो गए जो नॉन इंटरसेक्टिंग है। तो नॉन इंटरसेक्टिंग Line Segments में हो गए P R and Q S. Question number 4, what do you mean by collinear points? Collinear points क्या है? तो कॉलिनियर पॉइंट्स को पहले डिफाइन करते हैं कि कॉलिनियर पॉइंट्स क्या है, उसको डिफाइन कर लेते हैं। कॉलिनियर पॉइंट्स, तो three or more points, three or more points lie on the same line is called collinear points. If three or more points, three points होना चाहिए या थ्री से ज्यादा पॉइंट्स हो जाए, तो three or more points are lie on the lie on the same line, on the same line. If three or more points are lie on the same line are called collinear points, collinear points.
तो if three or more points lie on the same line, lie on the same line are called collinear points. Suppose here is a diagram A B C which is in a same line. A B C make a same line. So these points are called collinear points. Now first part, how many lines can you draw passing through three collinear points? अगर थ्री कॉलिनियर पॉइंट्स हैं, सपोज करिए थ्री कॉलिनियर पॉइंट्स हैं जो एक सीध में है, माने एक ही लाइन पर हैं, तो इनसे थ्री कॉलिनियर पॉइंट्स दिए गए हैं। तो सपोज करिए यहाँ पर A B C three points हैं, तो इससे कितनी लाइन ड्रा कर सकते हैं, ये हो जाएगा एक ही लाइन में सेम स्ट्रेट है, तो ये ओनली वन लाइन कितना हो जाएगा, how many lines can you draw, तो only one line we draw, तो आंसर में हो जाएगा इसका ओनली वन, वन लाइन, या इसको हम ऐसे कहते हैं ओनली वन, केवल एक लाइन ड्रा की जा सकती है, only one line can draw, केवल एक लाइन ड्रा की जा सकती है, वन लाइन कैन ड्रा। तो A B C, if three or more points on the same line these are collinear points, तो दो, दो हजार कॉलिनियर पॉइंट्स, तो वो कॉलिनियर पॉइंट्स होते हैं, तो कॉलिनियर पॉइंट्स अगर हैं तो वो एक ही लाइन में होंगे, जिसका मतलब उनसे एक ही लाइन बनेगी, केवल एक line. Second point, given three collinear points A B C, how many line segments do they determine, name them. देखिए थ्री कॉलिनियर पॉइंट्स हैं जिनका नेम है ए बी सी, तो how many line segments do they determine, name them. तो कौन कौन सी कितनी लाइंस इसमें ड्रा की जा सकती हैं, देखिए तो कितनी Line Segments इसमें होंगे, तो एक ए से देखें तो ए से बी तक हो गए, और एक हो गई ए से सी तक अगर ऐसे नाम दे दें, और एक हो गया बी से सी तक, तो B C, A B, A C and B C, three line segments. तो इसमें आंसर में हो जाएगा three line segments, three line segments. और इन Line Segments के नेम, नेम दे दें इसमें Line Segment, Segment के, तो कौन कौन से हो जाएंगे, एक हो जाएगा ए बी, ए से बी तक ए बी हो जाएगा, देन नेक्स्ट हो जाएगा बी सी, नेक्स्ट ए सी, तो थ्री Line Segments हो गए। तो Exercise 11A के क्वेश्चन नंबर 4 तक कंप्लीट हो चुके हैं। नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन नंबर 5 से स्टार्ट करेंगे।